Singhada एक ऐसा फल है जिसे सेहत का भंडार माना जाता है। कुछ लोग इसे कच्चा खाना पसंद करते हैं तो कुछ लोग इसे उबाल कर इसे आटे के रूप में भी कंज्यूम करते हैं। आपको बता दें कि सिंघाड़े के आटे से हलवे को भी तैयार किया जाता है, जो कि खाने में टेस्टी होने के साथ साथ शरीर के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद माना जाता है। सिंघाड़े में पानी की मात्रा अधिक पाई जाती है, जो कि शरीर को हाइड्रेटेड रखकर बहुत से बीमारियों से बचाने का काम करती है और शायद इसलिए सिंघाड़े को पानी फल के नाम से भी जाना जाता है। अगर सिंघाड़े में मौजूद पानी की बात करें तो सिंघाड़े में लगभग चौहत्तर प्रतिशत तक पानी पाया जाता है। साथ ही इसमें मौजूद फाइबर वजन को नियंत्रित करने के लिए अच्छा माना जाता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम सिंघाड़े से शरीर में होने वाले फायदों की बात करेंगे और साथ ही जानेंगे कि क्या किडनी रोगी सिंघाड़े का सेवन कर सकते हैं या नहीं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Kidney Failure Treatment को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हेल्थ से जुड़े इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे सिंघाड़े से शरीर में होने वाले फ़ायदों के बारे में। अगर आप सिंघाड़े का सेवन करते हैं तो इसके सेवन से आप पेट से जुड़ी समस्याओं से बचे रहते हैं। दरअसल सिंघाड़े में फाइबर मौजूद होता है जो पेट में होने वाली परेशानी जैसे कि अपच, पेट दर्द, गैस और कब्ज की समस्या में राहत दिला सकते हैं। इसके साथ ही सिंघाड़े का सेवन सर्दी जुकाम की समस्या के लिए भी अच्छा माना जाता है। साथ ही सिंघाड़े को खाने से ब्लड सर्कुलेशन भी सही बना रहता है। अगर आप सिंघाड़े को खाते हैं तो आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या में आराम मिल सकता है। साथ ही सिंघाड़ा आपको तनाव जैसी परेशानी में भी दूर रखने का काम कर सकता है। इसके अलावा सिंघाड़े का सेवन यूरिन इन्फेक्शन की समस्या में भी फायदा पहुंचाता है, क्योंकि इसमें मौजूद एंजाइम ब्लैडर को साफ करके बैक्टीरिया को फ्लश करता है, जिससे मरीज को यूरिन से जुड़ी समस्याओं में आराम मिलता है। तो ये है सिंघाड़े खाने के कुछ ऐसे फायदे जिसे आप कच्चा या फिर इसे आटे के रूप में तैयार करके खा सकते हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं उस सवाल के बारे में जिसे जानने के लिए आप बड़े ही उत्सुक हैं। सवाल ये है कि क्या किडनी मरीज सिंघाड़े का सेवन कर सकते हैं या नहीं? तो उसका जवाब है नहीं। दरअसल सिंघाड़े में potassium काफ़ी हाई अमाउंट में होता है जो कि किडनी मरीजों को नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए अगर आप एक किडनी के मरीज हैं तो सिंघाड़े को खाने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।